नमस्कार दोस्तों, welcome to kadakstudy. दोस्तों आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे और जो हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, और वो है महत्वपूर्ण padartho ke pH maan। और दोस्तों आपको रटना बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा क्योंकि हम इसे बहुत ही बढ़िया ट्रिक से याद करेंगे और जिससे आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। और लास्ट में हमने क्यूज भी रखे हैं जो आपको याद होगा, आप उसमें से कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों आपको एग्जाम में सौ परसेंट सफलता मिलेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इस इनकी खोज जो है सोरेनसन नाम के वैज्ञानिक ने किया था, सोरेनसन, ठीक है, सोरेनसन, ओके, सोरेनसन, सोरेनसन नाम के वैज्ञानिक ने PH मान की खोज किया था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी ट्रिक, ठीक है। तो इधर आपको दोस्तों पदार्थ लिखे हैं और इधर PH मान लिखे हैं। तो नंबर एक पर हमारा जल है, पानी है, ठीक है, और जल का PH मान होता है सात, सेवन, ठीक है। तो दोस्तों हमारे सात को हम रिलेट करेंगे सेवन डे से, मतलब सात दिनों से। दोस्तों हमारे लाइफ में केवल सात ही दिन होते हैं, ठीक है, यही आते हैं बदल बदल कर और कुछ नहीं। तो हमें सातों दिन क्या पानी तो पीना ही पड़ता है, ज़रूरी है जीने के लिए, ठीक है। तो सातों दिन हमें पानी पीना पड़ता है, सातों दिन, ठीक है, तेरह मेरा सात, सातों दिन, ओके। तो हमें जल का PH मान नहीं भूलना चाहिए क्योंकि हमें सातों दिन जल पीना पड़ता है, पानी पीना पड़ता है, ओके। तो अगला देख लेते हैं नमक। नमक का भी होता है सात, PH मान सात भी होता है। तो नमक भी हम डेली यूज में लेते हैं साग सब्जी में, ठीक है, डेली खाते पीते हैं, तो ये भी नहीं भूलेगा, ठीक है। सातों दिन पानी और नमक तो पीते ही रहते हैं, खाते ही रहते हैं, ओके। तो अगला देख लेते हैं मूत्र है। जो हमारा मूत्र का यूरिन का है, यूरिन का है PH मान सिक्स, मतलब छः। तो मैं दोस्तों कोई भी पड़ा इधर उधर मिल गया कहीं कोने काते में, क्योंकि हमें हमारे इंडियंस की आदत होती है कोई भी कोना पड़ गए तो उसमें फिर <laughs> चालू हो जाते हैं, ओके, जो नहीं करना चाहिए, ठीक है। लेकिन चलिए तो हमें देखना है छी छी, कोई भी देखते हैं पड़ा ये तो कहते हैं छी छी बदबू आ रही है, छी छी, तो छी छी मतलब सिक्स, सिक्स, छी छी, ठीक है दोस्तों, आप कभी नहीं भूलेंगे। छी छी बस मूत्र छी छी याद कर लेना, मतलब छः, ठीक है। अगला देख लेते हैं दूध। दूध, दूध का है हमारा सिक्स पॉइंट फोर, PH मान है सिक्स पॉइंट फोर। दोस्तों हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि उसके सिक्स एप्स बने, ठीक है, सिक्स एप्स, सिक्स एप्स, इसमें सिक्स है मतलब छः, सिक्स एप्स। तो दोस्तों सिक्स एप्स बनाने के लिए क्या करेंगे, चार लीटर आपको दूध पीना पड़ेगा तभी बन पाएंगे। चार लीटर दूध, ठीक है, चार लीटर दूध, चार लीटर, ठीक है दोस्तों, तभी आपके सिक्स एप्स बन पाएंगे। तो इसका हो गया सिक्स पॉइंट फोर, ठीक है। अब नहीं भूलेंगे दोस्तों, बस याद कर लेना दूध कितना पीना है सिक्स एप्स बनाने के लिए, तो फोर लीटर तो हो गया सिक्स पॉइंट फोर लीटर, ठीक है। अगला देख लेते हैं सिर, सिरका मतलब सिरका PH मान होता है टू पॉइंट फोर।
दोस्तों आपको यहाँ नज़र आता होगा, ठीक है, सिर मतलब सर, सर दोस्तों सर मतलब सर होते हैं कहाँ, स्कूलों पे, कॉलेज पे। और दोस्तों मान लीजिए हम आज नहीं गए स्कूल, ठीक है, स्कूल आज हम नहीं गए तो क्या होगा, कल मतलब अगले दिन हमें सर कितना मारेंगे, दो चार डंडे तो पक्का मारेंगे, दो चार डंडे, इससे कम तो मारेंगे नहीं, दो चार मतलब टू पॉइंट फोर, ठीक है दोस्तों, सर हमें मारेंगे दो चार डंडे, दो चार, दो चार मतलब ठीक है, नॉर्मली लोग बोलते हैं दो चार, ठीक है, तो सर मारेंगे मतलब सिरका, सिरका हुआ PH मान टू पॉइंट फोर, ठीक है दोस्तों, आप कभी नहीं भूलेंगे। अगर आपको लगता है कि याद नहीं हो तो आप वीडियो को एक बार फिर देख लें, गारंटी है आपको याद हो जाएगा हमेशा के लिए। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगला हमारा है समुद्री जल, और समुद्री जल का PH मान होता है एट पॉइंट फोर, ठीक है, एट पॉइंट फोर। दोस्तों एक बेटा है, वो अपने फादर से बोलता, फादर पिताजी मुझे समुद्र देखने चलना है, समुद्र मुझे दिखलाइए। तो फादर बोलता, बेटा नहीं, वो चौरासी मील दूर है। क्या है चौरासी मील दूर, वहाँ मत जाइयो, चौरासी मील दूर है, ओके। तो कहता ठीक है, चौरासी मील दूर है तो नहीं जाऊँगा मैं, ओके। तो समुद्री जल का हो गया क्या एट पॉइंट फोर मील, मतलब एट पॉइंट फोर। तो अगला देख लेते हैं, रक्त का PH मान होता क्या, रक्त का PH मान है सेवन पॉइंट फोर, मतलब ये दोस्तों आंसू भी होता है, हमने लिखा भी नहीं यहाँ, आंसू भी होता है ये सेवन पॉइंट फोर। तो दोस्तों आपको रक्त है यहाँ, ब्लड मतलब ब्लड डोनेट हर इंसान को करना चाहिए सातों दिन। अगर सात दिन नहीं कर सकते तो चार दिन तो पक्का करना चाहिए, सातों दिन मतलब सात दिन नहीं करते तो चार दिन पक्का करना चाहिए। क्यों? किसी के आंसू बज पोंछ जाएंगे, कोई रोएगा नहीं, आंसू आंसू नहीं निकलेंगे, क्योंकि उसे जो ज़रूरत हो वो मिल जाएगा तो उसके आंसू नहीं निकलेंगे, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो रक्त डोनेट करना चाहिए, ठीक है, सातों दिन ना करो तो चार दिन तो पक्का करना चाहिए, किसी के आंसू पोंछ जाएंगे, ओके। तो दोस्तों आपको याद होंगे होंगे सेवन पॉइंट फोर है आंसू का और रक्त का PH मान। तो अगला देख लेते हैं शराब, शराब जिससे और जिसका PH मान होता है टू पॉइंट एट, ठीक है। दोस्तों दो बंदे हैं, ठीक है, दो बंदे, ओके, दो बंदे हैं, ठीक है, और दो बंदों ने इतना शराब पी रखा है, इतना शराब पी रखा है कि दोस्तों उनको कोई भी वस्तु दो चार नहीं दिखती, डायरेक्ट आठ दिखती है, आठ, ठीक है, आठ दिखती है, एट, एट मतलब आठ दिखती है डायरेक्ट। इतना ही लोगों ने पी रखा है, जो भी गलत है दोस्तों। आपको शराब नहीं दूध पीना चाहिए जिससे एप्स बने, एप्स चार चार लीटर पियो, एप्स बने, आपको शराब नहीं पीना, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद हो गया होगा, दो बंदों ने इतना शराब पिया और उनको डायरेक्ट आठ आठ वस्तुएं दिखने लगी, कोई भी आठ वस्तुएं, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद हो गया होगा। अगला है हमारा नींबू, ठीक है, नींबू का PH मान हो, PH मान होता है टू पॉइंट टू, ठीक है। दोस्तों आपको मालूम होगा कोई भी हम नींबू बाज़ार से लाते हैं तो उसको डायरेक्ट तो निचोड़ नहीं लाते, तो उसको हम चाकू से दो भाग करते हैं, दो भाग करते हैं, ठीक है। दो भाग मतलब बीच से काट देते हैं तो उसके दो भाग होते हैं, मतलब दो दो भाग कर देते हैं हम कोई भी नींबू का। तो नींबू क्या करते हैं, दो दो भाग करते हैं तभी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो दो दो भाग से हुआ दो, टू पॉइंट टू, ठीक है। अब नहीं भूलेंगे दोस्तों, गारंटी है। तो लार अगला है हमारा लार, ठीक है। लार का PH मान होता है six point five, six point five, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव। तो हमारा लार जो है, तो लार कैसे आ जाए, कोई भी हम अच्छी चीज़ देख लेते हैं या खट्टी चीज़ तभी लार आ जाती है। तो अगर लार आ गई तो हम कोई भी वस्तु मांगते हैं कि भाई मेरे को दे दे ये खाने को, तो हमारा भाई या दोस्त बोलता है या दुकानदार नौ दो ग्यारह हो लो, हो गए तो नौ दो ग्यारह हो जा, ये नहीं मिलेगी। नौ दो ग्यारह मतलब दोस्तों छः पाँच ग्यारह, आपको यहाँ याद रखना है छः पाँच ग्यारह, ठीक है। छः पाँच ग्यारह हो ले बेटा, मतलब भाग जा, ये नहीं मिलेगी आपको, चाहे जितना तेरे ला रहा है मुंह पे, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद हो गया होगा छः पाँच ग्यारह मतलब भाग जा, चाहे जितना भी आपके ला रहा है ये नहीं देगा, ठीक है, ठीक है दोस्तों। तो अगला देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको याद हो गया होगा, ये गारंटी मेरी, अगर याद नहीं हुआ तो आप वीडियो को एक बार फिर देख लीजिएगा। तो चलते चलते हैं हम कुछ क्विज अटेम्प्ट करने, जिससे आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा और आपको पता हो जाएगा कि हमें याद हुआ या नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो है समुद्री जल का PH मान होगा। दोस्तों आपको मिलते हैं तीन सेकेंड, ठीक है। तो उसको आपको पता हो गया होगा कि इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 8.4, क्योंकि दोस्तों वो बच्चा जो है जिद करने लगा था कि पापा मुझे समुद्र देखना है, तो उसको क्या बोला, तो बेटा ना जाओ चौरासी मील दूर है, ठीक है, चौरासी मील। तो बेटा बोलता ठीक है। तो हो गया ना, नींबू का PH मान होगा। तो नींबू का PH मान है क्या, right answer option B 2.2। तो जाहिर सी बात है नींबू को हम दो भाग करते हैं, टू टू मतलब दो दो भाग करते हैं तभी खाते हैं उसको डालकर, ठीक है, 2.2। अगला देख लेते हैं, मूत्र का PH मान होगा, यूरिन, यूरिन का PH मान है क्या दोस्तों, आपको मालूम है, छी छी मतलब छः, ठीक है, ऑप्शन सी सही है। अगला देख लेते हैं। तो दोस्तों अगला तो है नहीं। तो दोस्तों आपको मिलता है एक प्यारा सा टेस्ट आपके लिए, आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है सर आपका PH मान होगा। ओके दोस्तों, आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर करिएगा। और दोस्तों एक बात खास, अगर आपको किसी भी टॉपिक पर ट्रिक चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, हम उसी टॉपिक पर ट्रिक से वीडियो बना देंगे, जिससे आपको रटने का बिल्कुल ही मौका ख़त्म। ओके दोस्तों, तो चलिए हैं, जय हिंद जय भारत।